आज की वीडियो के निमनों बात करने वाले हैं कि कैसे आप लोग अपनी डेली हैबिट्स ठीक कर सकते हो because habits की वज़ा से इंसान की personality बनती है and अगर उसकी habits ठीक नहीं है then you have to fix that तो दोस्तो आज मैं आपको ऐसी तीन habits बताने वाला हूँ just three not more than that three basic habits जो की आपको ठीक करनी पड़ेंगी if you have to be successful in anything whatever you are after so अगर आप यह सब चीज़े जानना चाहते हो तो इस वीडियो को बहुत बड़ा like दे दीजिए subscribe करिये menorah को and notification bell को दबना ना भूलिए to join our small and cute family so let's get started तो अगर हम लोग अपनी first habit की तरफ बढ़े जो की आपको ठीक करनी चाहिए that is the first thing that we have to fix that is that we have to set up everything a night before and I know guys आप लोग यह सब सोच हो की हमारे परेंट्स भी आपको यह सब चीज़े बताते हैं कि like यह सब चीज़े किया करो तो इसके निया किया मैंने बताया पर guys आप लोग खुद सोच के देखो अगर आप यह कल की outfit पहले से ही तियार है and everything that you have to do tomorrow वो पहले से ही अगर ready होगा तो कितना जादा असान हो जाएगा for the following day if you plan everything a night before आपके लिए बहुत जादा असान हो जाएगा and then your following day will be a lot more successful and a lot more productive so दूसरी चीज़ जो की मैं आपको बताना चाहँग guys अगर मैं अपनी बात करो तो मेरा दिन बहुत जादा बिजी जादा है I literally don't have any time but the one thing I do is I prepare a list of things that I have to do मैं वो वाली चीज़े पहले से ही लिख लेता हूँ guys after making the list मैं उस चीज़े को प्रियरटाइस करता हूँ कि आपको यह वाली चीज़ जरूर करनी चीज़े अपनी लाइफ के अंदर and अगर आप लोगो ने list बनाना शुरू कर दिया then it will change your life it is a guarantee because आप लोगो पहले सी पता होगा that what you have to do needs to be done and you will not waste your time from social media or anything like that so पहले आप लोगो वाली चीज़े खादम कर लोगे then you will be so much more productive and guys just stopping the video मैं आप लोगो यह बताना चाता हूँ कि मैं आपको जितने भी आभी दो पॉइंट्स बताया है यह बहुत जादा सिंपल है it is not like anything आपको बहुत जादा ताइम लग जाएगा सिर्फ आपको आदा या एक घंटा चाहिए आपको अपने दिन का आप लोग literally कभी भी दे सकते हो like सोने से पहले दे सकते हो before you sleep अगर आप लोग लिस्ट और आपको जो भी चीज़े आपको अगले दिन करनी है plan out पहले से कर लोगे then your life will be so much more organized आपको literally आपका time भी नहीं जाएगा इस चीज़ों के अंदर and that's like two of the most easiest habits जो कि मैंने आपको बताई है so please इसको implement करके जरूर देखना so हम लोग बढ़ते हैं अपनी तीसवी habit की तरफ जो कि है exercise और meditation and आप लोग यही सब जानते हो guys कि आजकल है social media का जमाना तो बहुत जादा लोग जो अपनी जिन्दगी के अंदर क्या हो रहा है उन्हें खुद नहीं पता होता पर दूसरों के जिन्दगी के अंदर क्या हो रहा है उनको उससे जादा फरक पड़ता है तो मैं आपको यह सब बताना चाता हूँ का यह जो inner peace होता है आजकल वो बहुत जादा destroy हो चुका है because social media has brought up a lot of anxiety, social media की वज़े से काफी जादा transparency आचुकी है लोग की लाइफ के अंदर, लोग बहुत जादा anxiety के अंदर रहना शुरू हो चुकी है and I've been guilty of that and this के लिए आपको meditation or exercise करना बहुत जादा जरूरी है guys, इस से फरक नहीं पढ़ता अगर आप लोगी पास time नहीं है, you have to take out that time and you have to exercise or either meditate because जो अंदर का peace होता है वो जादा important होता है compared to the outer peace because अगर आपकी अंदर की चीज़े ठीक रहेंगी तो आप लोग भार भी काफी जादा खुश रहा होगे and जो मैं physical fitness कह रहा हूँ इसका मतलब यह नहीं कि आप लोग 24 गंडे जिम के अंदर हो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, like fitness की definition कुछ भी हो सकती है, if you just take a round outside, अगर आप लोग वाकिंग पर भी जाते हों भार to do anything related to fitness, अपके काम जरूर आएगी take that word from me, अगर आप लोग अपनी लाइफ के दे इंकलूट करोगे और either meditation, your life will change, आपका जो नजरिया होगा life को देखने का, वो बहुत जादा बदल जाएगा so believe me guys, take this tip from your bro so आज की वीडियो के लिए बस इतना ही and before you go, मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि आप लोग यह सोच सकते हो कि यार मैंने सिर्फ 3 पॉइंट के बदा है, क्योंकि यह काफी सारी habits होती है जो कि हमको ठीक करने की जरूरत है but आज मैंने आपको सिर्फ 3 basic habits बताई है जो कि बहुत जादा easy है इसके बाद मैं आपका इसका second part बनाऊँगा इसके बाद मैं हो सकता है third या fourth part बनाऊँ to increase your level first आप लोग यह तीन चीज़े implement करके देखो अपनी life के अंदर तो step by step आपकी भी routine और आपकी habits ठीक हो जाएंगी and guys on a personal note मैं जानता हूँ कि मैं इतना बड़ा कोई professional तो हूँ नहीं and I'm not even successful by any means जो कि मैंने आपको यह तीन habits बताई है but यह तीन ऐसे उसूल हैं जो की बहुत महाल लोगों ने implement करें अपनी life के अंदर like तो guys उमीद करता हूँ आपको यह वाले tips बहुत जादा help करेंगी and थोड़ा सा भी अगर आपको यह वाले tips help करें तो मेरी यह वाली वीडियो सक्सेस होगी in my opinion so guys इस वीडियो को बहुत बड़ा like देजिए subscribe करिये मैं औरा चैनल को and अगर आप लोगों ने subscribe किया है तो press कर दिजे notification bell because that's one of the most important things because YouTube नहीं भेचता है subscribers को जो वीडियो आती है so you have to press notification bell for those updates and guys आप लोग comments में बताना कि आपको यह वाली वीडियो कैसे लगी and इस वीडियो को share जरू कीजिए जिसको आपको लगता है कि यह वाली वीडियो उसको help कर सकती है तो guys मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर till then take care and तो